नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज मैं आपको Microsoft Word में कैसे नोटबुक के पेज को डिज़ाइन करते हैं, इसका पूरा प्रोसेस step by step दिखाऊंगा। तो दोस्तों, आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने Microsoft Word में ऑलरेडी एक पेज को डिज़ाइन करके रखा है। बिल्कुल ऐसा ही एक पेज मैं Microsoft Word में आपको step by step design करके दिखाऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले Microsoft Word के एक न्यू पेज को आपको ओपन कर लेना है। अब आपको इस पेज का मार्जिन को एकदम ज़ीरो में सेट कर लेना है। इसके लिए सबसे पहले आपको जाना है पेज लेआउट टैब में। पेज लेआउट टैब में जाने के बाद यहाँ से आपको क्लिक करना है मार्जिन में। मार्जिन में क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ से देखिए नीचे कस्टम मार्जिन एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए चारों मार्जिन आपको यहाँ पे दिखाएगा। यहाँ पे आपको सारे मार्जिन को ज़ीरो पे सेट कर देना है, top bottom left right. Just एक बार ओके में आके क्लिक करेंगे। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए मार्जिन जो है वो ज़ीरो में सेट हो चुका है। अब आपको यहाँ पे एंटर प्रेस करके कर्सर को नीचे सेट कर लेना है। इसके बाद आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ से आपको टेबल में क्लिक करना है और यहाँ से आपको एक ही कॉलम में जितना रो हो सके उतना आपको यहाँ पे इंसर्ट कर लेना है। फिर आपको यहाँ पे पूरा टेबल को सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इसके साइज़ को थोड़ा सा हम यहाँ पे बढ़ा देंगे। इसके लिए आपको जाना होगा लेआउट टैब में और यहाँ से आपको टेबल हाइट को 0.30 में सेट करके एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही आप यहाँ पे देख सकते हो आपका टेबल का जो हाइट है वो यहाँ पे थोड़ा सा इंक्रीज हो चुका है। अब आपको जाना होगा इंसर्ट टैब में। इंसर्ट टैब में जाने के बाद यहाँ से आपको क्लिक करना है शेप में और यहाँ से आपको लाइन शेप को चूज कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इस शेप को एकदम ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको शिफ्ट प्रेस करके ड्रॉ कर लेना है और इसको थोड़ा सा आपके हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेंगे। एडजस्ट करने के बाद आपको जाना होगा फॉर्मेट टैब में। फॉर्मेट टैब में जाने के बाद यहाँ से देखिए शेप आउटलाइन एक ऑप्शन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से आपको रेड कलर को अप्लाई कर देना है। अब आपको यहाँ पे इसी लाइन का और एक कॉपी आपको यहाँ पे कर लेना है। जस्ट यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको सी टी आर एल प्रेस करके जस्ट थोड़ा सा ऊपर की तरफ लेना है। ये देखिए और एक कॉपी यहाँ पे हो गया है। तो ये ऊपर का डिज़ाइन हो गया। अब नीचे की तरफ एकदम लास्ट सेल में आपको माउस पॉइंटर को सेट करने के बाद कीबोर्ड से टैब की को प्रेस करके एकदम लास्ट तक रो को फिल कर लेना है। तो यहाँ पे देखिए मेरा पेज जो है वो यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब मैं यहाँ पे इस पेज को थोड़ा सा छोटा कर लूँगा। छोटा करने के बाद फिर से मैं चला जाऊँगा इंसर्ट टैब में और यहाँ से आपको क्लिक करना है शेप्स में और यहाँ से आपको फिर से लाइन शेप को चूज कर लेना है और एकदम पेज के एकदम लेफ्ट साइड में आपको यहाँ पे ड्रॉ कर लेना है। आप यहाँ पे शिफ्ट की को प्रेस करके ड्रॉ कीजिएगा तो आपका लाइन एकदम स्ट्रेट आएगा। ड्रॉ करने के बाद इसको थोड़ा सा एडजस्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको फिर से फॉर्मेट टैब से शेप आउटलाइन में क्लिक कर लेना है और यहाँ से आपको आउटलाइन कलर में रेड कलर को अप्लाई कर देना है।
अप्लाई करने के बाद फिर से इसका एक कॉपी हम यहाँ पे निकालेंगे। इसके लिए जस्ट यहाँ पे माउस पॉइंटर को सेट करके कीबोर्ड से सी टी आर एल की को प्रेस करेंगे और एक बार थोड़ा सा मूव करेंगे तो ये देखिए इसका एक डुप्लीकेट कॉपी क्रिएट हो जाएगा। जस्ट इन दोनों को यहाँ पे थोड़ा सा क्लोज कर लेंगे। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा नोटबुक का पेज का जो डिज़ाइन है वो ऑलमोस्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। अब मैं राइट साइड में एकदम ऊपर की तरफ यहाँ पे पेज नंबर और डेट को इंसर्ट करूंगा। इसके लिए आपको फिर से जाना होगा इंसर्ट टैब में और यहाँ से आपको फिर से क्लिक करना है शेप में और यहाँ से आपको हॉरिजॉन्टल स्क्रॉल को यहाँ पे देखिए ये वाला ये वाला आइकॉन को आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद इसको एकदम राइट साइड में ऊपर की तरफ आपको ड्रॉ कर लेना है। ड्रॉ करने के बाद इसके ऊपर जाके आपको एक बार राइट क्लिक करना है और यहाँ से आपको ऐड टेक्स्ट में जाके क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको लिखना है पेज नंबर और कुछ स्पेस छोड़ देना है। आप यहाँ पे डॉट को यूज़ कर सकते हो। फिर एंटर प्रेस करके नीचे आना है और यहाँ पे लिखना है डेट। डेट लिखने के लिए आपको यहाँ पे थोड़ा सा जगह छोड़ देना है। अब आपको जाना है फॉर्मेट टैब में और यहाँ से आपको क्लिक करना है शेप फिल ऑप्शन में और यहाँ से आपको नो फिल में जाके क्लिक कर देना है। अब आपको जाना होगा शेप आउटलाइन ऑप्शन में और यहाँ से आपको रेड कलर को अप्लाई कर देना है। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो वो टेक्स्ट जो है वो यहाँ पे व्हाइट कलर में कन्वर्ट हो चुके हैं। अब इनको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको इसका फॉन्ट कलर को चेंज कर देना है। इसके लिए आपको जाना होगा होम टैब में और यहाँ से आपको फॉन्ट कलर में मतलब कि टेक्स्ट कलर बटन में जाके क्लिक करना है और यहाँ से इनका कलर को मैं यहाँ पे रेड अप्लाई कर दूंगा। ये देखिए उन सारे टेक्स्ट का कलर यहाँ पे चेंज हो चुका है। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा नोटबुक का पूरा पेज का डिज़ाइन जो है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Word में किसी भी नोटबुक का पेज को डिज़ाइन कर सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.